हलो दोस्तो आप सभी का हमारे चैनल पे स्वागत है आज आ एट टॉफ में आज थी बैंग निफ्टी की वीकली एक्सपायरी तो एक्सपायर के दिन बैंग निफ्टी का मुमेंट क्या रहा और किस तरह के कॉल्स आपको मिले ये सारी बाते मैं आपको बताऊंगा साथी साथ हम चेक करेंगे कौन से perfect call थे कौन से fake call थे और ये strategy ने आपको आज के date में क्या result प्रोवाइड करवाई ये सारी बाते मैं आपको बताऊंगा तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सभी को request करूंगा अगर आप चैनल पर आज का वीडियो फर्स टाइम देख रहे तो प्लीज हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल एकन प्रेस कर दे ताकि इसी तरह के वीडियो जो हम ये strategy को लेके बनाते डेली उसके notification आप तक पहले पोचे ठीक है तो ये शुरू करते आज का वीडियो तो आपके सामने यहां पर आप देख पा रहे हो यह advanced option strategy यह strategy आपको 90% के accuracy देती है तो आपको green color caro देखना को मिलते है इनका indication buying का बनता है ठीक है आपको जब भी ये signal प्रोवाइड होता है तो आपको वो candle के closing पर काम करना है मतलब जिस भी candle पर call generated होता है वो candle के closing पर आपको काम करना है अब ये candle closing का पता आपको कैसे लगता है तो उसके लिए आपे closing timer दिया है ये timer आपको बताएगा कि candle कब close होने वाली है जैसे यहाँ पर 10 या 20 seconds पाकी होते है तब आपको call का confirmation लेना है जब candle closing का confirmation आपको लेना है तो वहाँ पर green volume आपको देखना है second parameter आपको देखना bias का percentage seller से जादा होना चीए third thing आपको candle का color देखना ये green मेर है और last में ये जो trailing stop loss है ये आपको देखना ये candle के नीचे जीए तो ये सारे parameter जो भी call follow करेगा वो ही call confirm perfect माना जाता है और ऐसी call में आपको trade करना है क्योंकि ऐसे calls के accurate से आपको 90% के मिलेगी first target को लेके तो यहाँ पर अगर चेक करो तो ये confirm perfect call माना जाएगा ये first call जनरेट हो आज के दिन में हम यहाँ पर bank nifty का 48,300 का put देख रहे है आज का market mostly आपको put side में दिखाए दिया तो यहाँ पर आप देख सकते हो put side में एक call जनरेट हो आता जो आया था 10 बच के 25 मिनिट को confirm perfect call था morning का और यहाँ पर first even second target भी आपको मिला है तो यहाँ पर आपको entry मिली थी check कर सकते हो आप 437.55 के rate से first target भी आपका 471.20 का second था आपका 496.70 का easily आप यहाँ पर check कर सकते हो जो high लगा है 506.35 और उसके बाद यहाँ पर market पुरा नीचे आया है और उसके बाद कोई भी आपको confirm perfect call नहीं मिला आप देख सकते हो यहाँ पर आपको दो call जरूर मिले लेकिन दोनों fake call थे दोनों में आपको trade नहीं करना है और fake call की definition क्या हो सकती है जहाँ पर भी call जनरेट होता है उस call पर अगर एक भी parameter जो मैंने आपको अब भी बता है उस आपको 73 नहीं करना है ऐसे call म आपको forcefully trade नहीं करना है को स्टिकल्य आपको ऑब्र करना है ठीक से यहीडियं मना जायगा अगेन आपकोर एकTwo away call मिलाव अ इसमें अब को देख नहीं करना है लेकर गर देखा जाय किसमें आपको target भी मिला थीक है정이 है बट ऐसे call की accuracy आपको कम देखने को मिलती है तो हम रिकमेंड नहीं करेंगे आप ऐसे कॉल करो ठीक है तो इस तरह से कंफर्म परफिक कॉल का डिफरेंस मैं आपको बता है तो मैंने यहां पर 47,800 का कॉल लगा और सारे कॉल आपको पास मिनिट के टाइम फ्रेम पर देखने तो यहां पर चेक कर सकते हो पूरे दिन में आपको कोई भी ट्रेड नहीं मिला सिवा एक जो आया था आराउंड 11 बच के 20 मिनिट को कंफर्म परफिक यह कॉल था सारे परामेटर साप अगर यहां पर चेक करें तो वल्यूम था बाइस थे केंडल गरिन थी और ट्रेलिंग स्टॉपलर्स भी नीचे था तो कंफर्म परफिक यह कॉल था एक्जैक्ली आपको फर्स टार्गेट यहां पर मिला और उसके बाद मार्केट नीचे आया और उसके बाद कॉल साइड में आपको एक भी ट्रेड देखने को नहीं मिला तो यह था बैंक निफ्टी का व्यूव एक्सपार के दिन का मैंने आपको कॉल साइड पूट साइड दोनों का व्यूव बता तो यहां पर इस तरह से यह स्टाटेजी काम करती है आप अगर इस स्टाटेजी का लाइव डेमो देखना चाहते हो तो आजी स्क्रीन पर दिये नंबर पर आप मुझे कॉंटैक्क कर सकते हो वाट्सैप कर सकते हो झाल